अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं काइंड्स ऑफ लिटरेचर का दूसरा पार्ट जो कि है प्रॉस। पोइट्री को छोड़ के जो कुछ है वो सब का सब क्या कहलाता है, प्रॉस कहलाता है। तो हम देखते हैं कि ये क्या होता है। सो प्रॉस जो है बुनियादी तौर पे जो हम बोल रहे होते हैं, जब उसे हम लिख लेते हैं जुमलों की शक्ल में, तो it is always any kind of writing, it is always known as prose. It is a way you speak every day. All of us actually think and write in prose and everyday speech is spoken in prose. So it's very simple कि प्रोज क्या हो सकता है। तो ये हमारा नेचुरल फ्लो है और इसके अंदर हम ऑर्डिनरी ग्रामर जो है स्ट्रक्चर उसका इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो रिटन का ऑर्डिनरी ग्रामर स्ट्रक्चर हो या स्पोकन का हो। जब वो रिटन फॉर्म में आ जाता है तो it is simply a prose one. So comprises of full grammatical sentences इसके अंदर मौजूद होते हैं, जिसके अंदर आप टेक्स्ट को वर्ड्स में लिखते हो, फ्रेजेस इस्तेमाल करते हो, जुमले इस्तेमाल करते हो, पैराग्राफ के असूल इस्तेमाल करते हो, वोकेबलरी यूज़ करते हो ताकि आप अपना मैसेज प्रॉपरली कन्वे कर सको। और इसका जो है कोई फॉर्मल मेट्रिकल स्ट्रक्चर नहीं होता। मेट्रिकल स्ट्रक्चर कहते हैं जिसमें रिदम आए, जिसे कि हमें शायरी में, नज़मों में, गज़लों में नज़र आता है। तो हमारे पास प्रोज़ में बहुत सी वैरायटीज़ हैं। आ, कुछ प्रोज़ ऐसे होते हैं जिनको हम कहते हैं कि वो फिक्शन प्रोज़ है, उसमें Novels आ जाते हैं, मिस्ट्री आ जाती है, डिटेक्टिव Novels आ जाते हैं, रोमांटिक Novels आ जाते हैं, शॉर्ट स्टोरीज़ भी आ सकती हैं और हिस्टोरिकल फिक्शन भी मौजूद होता है। उसके अलावा हमारे पास कहानियों में, जिसको हम प्रोज़ ही कहते हैं, ऑफ कोर्स सारी कहानियाँ प्रोज़ के अंदर ही फॉल करती हैं। नॉन फिक्शन राइटिंग भी आ जाती है और नॉन फिक्शन राइटिंग में आप जितने एसेज लिखते हैं वो भी प्रोज़ के अंदर ही फॉल करते हैं। ऑटोबायोग्राफीज़ हैं, तकारीर हैं, जर्नल्स हैं, और चाहे वो रिसर्च आर्टिकल्स हैं या अखबारात के सिंपल आर्टिकल्स हैं, वो सब के सब प्रोज़ कहलाते हैं। कॉमन टाइप ऑफ प्रोज़ जो हमारे पास है, नॉन फिक्शनल प्रोज़ है, आ, उसके बाद फिक्शनल प्रोज़ है जिसके अंदर हमारे पास इमेजिनेटिव, थीमेटिक और किस्म की चीज़ें मौजूद होती हैं जो इमेजिनेटिव थ्योरी से रिलेटेड होती हैं या थीम से रिलेटेड होती हैं। हमारे पास हीरोइक प्रोज़ होता है जिसके अंदर हम अपने हीरोज़ को डिस्कस करते हैं, अपने हिस्ट्री को और उसकी स्ट्रगल को डिस्कस करते हैं, सक्सेस को डिस्कस करते हैं। प्रोज पोइट्री भी हो सकती है, a literary work which exhibit poetic quality using emotional effects and highlight imagery but are written in a prose instead of a verse. तो बुनियादी तौर पे जब हम प्रोज़ को इस्तेमाल करते हैं पोइट्री में तो ऐसे लिखा हुआ आता है जैसे आपस में वर्ड्स मैच हो रहे हैं, उनमें एक रिदम होता है, लेकिन एक्चुअली वो पोइट्री नहीं होती, it is a prose.
तो फंक्शंस क्या हैं प्रोज के, आप क्या क्यों इस्तेमाल करते हैं और कैसे इस्तेमाल करते हैं। It loosely define structure which most writer feel comfortable using when expressing conveying their ideas and thoughts. और इसका अगला फंक्शन ये है कि it is actually standard style of writing होती है जिसके अंदर आप उस तरीके से लिखते हैं जैसे आप बोलते हैं, उसके अंदर आपके डायलॉग शामिल होती हैं, आप फिक्शन या टॉपिकल फैक्चुअल राइटिंग और को डिस्कस करते हैं जैसे डिस्कोर्स लिखा जाता है। It's a very simple way of writing और it is also the common language जो कि हमें नज़र आती है न्यूज़पेपर में, मैगजीन्स में, कहानियों में, लिटरेचर में, इंसाइक्लोपीडिया में, चाहे वो आप टीवी में सुन रहे हो, चाहे आप फिलासफी में पढ़ रहे हो, लॉ में पढ़ रहे हो, हिस्ट्री में पढ़ रहे हो, साइंस में पढ़ रहे हो, या आपको सिंपल कम्युनिकेशन में दिख रहा हो, ये सब के सब प्रोज हैं। These are their function. और हम यहाँ पे एक अच्छी सी प्रोज को रीड आउट करते हैं। उर्दू की एक हम बहुत ही मज़ेदार सफ़रनामा हमारे सामने मौजूद है और मुझे उम्मीद है कि आपने इसको पढ़ा होगा। चलते हो तो चीन को चलिए, इब्न इंशा ने लिखा था और ये प्रोज की एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है जो मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। हम क्या और हमारा जाना क्या, जहाज़ में बैठे और ज़मीन की तनाबें खींच लीं, अंदरून चीन भी उड़न खटोले और धुएं की गाड़ी से वाबस्ता रहे। ये भी कोई सियाहत है? न सर में गर्द न पाँव में आबला। सियाहत का मनसब तो मार्को पोलो का था, इब्ने बतूता का था। साहिबों, इन दिनों एक शख्स उठती जवानी में सैर और सफ़र पे निकलता था तो वापसी पे अगर वापसी होती थी तो उसके पोते उसका इस्तकबाल करते थे, बाज़ों को तो पहचानने वाले भी ना मिलते थे। कम अज़ कम मार्को पोलो के साथ यही गुजरी। और जब इसने यूरोप के अहद तारीख के बासियों की चीन की चकाचौंध की कहानियाँ सुनाई तो लोगों ने उसे दुनिया के सबसे बड़े झूठे का खिताब दिया।